अगर आपने 4000 वार्स टैम और 1000 सब्सक्राइबर कम्प्लीट कर लिया है तो आप कैसे अपने यूटूब चानल को गूगल एड्सन से लिंक कर सकते हैं बहुत सार लोग इस प्रोसेस को कम्प्लीट करने के लिए कुछ गलतियां करते हैं जिसके बज़े से उसका यूटूब चैनल पॉनिटाइज नहीं हो पाता है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप से रिक्वेस्ट करेंगा कि प्लीज इस वीडियो को पूरा देखिए अगर आप इस वीडियो को पूरा नहीं देखते हो तो आप कुछ ऐसे टॉपिक मिस कर जाते हो जो आपके लिए जाना बहुत जरूरी होता है और अगर आ आप अपना YouTube चैनल को Google Adsense से monetize कर सकते हो इसके लिए आप यहां पर देखोगे तो apply now का option सो हो रहा है आपको यहां पर क्लिक करना है जैसे आप क्लिक करोगे इसके बाद अगर आप यहां पर देखोगे तो three steps सो हो रहा है आपको इसे complete करना है जो first step है review partner program terms तो इसके अंदर यह बता रहा है कि भाया आप अपना rate कर लो terms and condition ताकि आपको पता हो जाए कैसे आप यहां से पैसे ले सकते हो चलिए मैं यहां से क्लिक करो start पे जैसे पर start करोगे तो आप यहां पर देखोगे यह complete हो चुका है जो second step है आपका जो YouTube चैनल है उससे Google Adsense से link करना है इसके में लेंगे जो first option है अगर आपके पास already adsense का account है तो आपको क्लिक करना है I have an existing account अगर आपके पास adsense का account नहीं है तो आपको क्लिक करना है no I don't have an existing account तो मेरे पास already adsense का account है फिर भी मैं आपको कड़के दिखा देता हूं अगर आप नए account बना रहे हो तो आपको क्लिक करना है no I don't have an existing account तो आपको वहांपर क्लिक करना है फिर आपको क्लिक करना है फिर आपको कुछ रहे है क्या कूंसे mail ID से link करना चाहते हूं तो आपको यह mail ID स्लेक्क करना है जैसाब select करोगे फिर आपके पास कुछ यहांपर detail आ जाएंगे जिसको आपको ध्यान से देखना है एंदेन आपको क्लिक करना है accept association फिर आपको name, address, phone number इंटर कर लेना मैं आपको बताना चाहूंगा कि मेरे पास already adsense का account है तो मेरे पास यह option नहीं आएंगे क्योंकि मैंने इससे पहले verify कर दिया है तो मैं यहां से जा रहा हूं back इसके बाद आपको यहां से option select करना है I have an existing account then आपको क्लिक करना है continue फिर आपको यहां पर mail id जो भी आपके adson इस mail id लिंक है उसको आपको यहां से लैक करना है फिर आप यहां से नीचे आना है और आपको यहां क्लिक करना है accept association जैसे accept करोगे फिर आपको redirect पर दिखोगी कि second step complete हो चुका है इसके बाद जो third step है इस step में आपका जो channel है वो review में गया है जैसे यह आपका channel review हो जाता है फिर आपका channel का monetization on हो जाएगे अगर मान लो आपका channel 5 days से review में so हो रहा है तो आप इस problem को कैसे solve करोगे इस problem को solve करने के लिए मैंने i button में link दिया है आप उस link पे click करके वीडियो को watch कर सकते हो तो दो दिन के बाद मेरे पास mail आ गया था कि आपका monetization on हो चुका है और मैंने YouTube पे आके भी check किया तो यहाँ पर दिखोगे तो congregation आ रहा है और आपका monetization वो on हो चुका है अब आपको click करना है get start पे जैसे click करोगे फिर आपको click करना है turn on add इसके बाद आपको यहां से select करने है फिर आपके पर दो option आ रहे हैं आपको यहां पे 'll पे पूछ रहा है क्या आप किस वीडियो पर monetization on करना चाहते हों तो सब्से first option है कि आप पूरे video पर monetization on करना चाहते हूं या फिर आप चूज करना चाहते हूं कि उस वीडियो पर मोनेटाइशन ओन हो तो मैं यहां से ले रहा हूं All of my existing video then आप क्लिक करना है मोनेटाइशन All जैसे आप क्लिक करोगे शुड़िए देखोगे तो रिफ्रेसिंग होना स्टार्ट हो चुका है एक तो आप हमें कमेंट कर सकते हूं गाइज आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर सब्सक्राइब कर लो ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँगा तो सबसे पहले आपके पास आएंगे आपको वीडियो कैसा लगता है प्लीज आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक से अर सभ्सक्राब पना मत बूले तब तक pastel लिए आप systems करें बाय दिए और फिर मिलेंगे नफा로 मैं